Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, Kirloskar Ferrous की ओर से दिसंबर क्वार्टर की फाइनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है। स्टैंडअलोन कंसोलिडेटेड दोनों रिजल्ट्स आउट हो चुका है। आज के इस वीडियो में एनालिसिस करेंगे। चलिए फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस पहले हम लोग कंसोलिडेटेड कवर करेंगे। करोड़ में नंबर्स है। इनकम है 1557 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 1563.9 करोड़ का और दिसंबर 22 क्वार्टर में 1605 करोड़ का इनकम है। Quarter on quarter year on year दोनों के इनकम में डाउन देखने को मिला है। एक्सपेंसेस 1409 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 1394 करोड़ का और दिसंबर 22 क्वार्टर में 1426.9 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंक्रीज किया है, लेकिन ईयर ऑन ईयर में अगर देखा जाए एक्सपेंसेस तो यहाँ पे डिक्रीज हुआ है। जिस लेकिन पिछले क्वार्टर में 36.7 करोड़ के एक्सेप्शनल आइटम्स में लॉस हुआ था, लेकिन इस बार वैसा कुछ नहीं, इसके कारण प्रॉफिट थोड़ा रिकवर किया है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट 147.8 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 133 करोड़ का, दिसंबर 22 क्वार्टर में 178 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंक्रीज है, ईयर ऑन ईयर में डिक्रीज किया है। नेट प्रॉफिट कंपनी का है 105 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 81.6 करोड़ का और दिसंबर 22 क्वार्टर में 129.7 करोड़ का नेट प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंक्रीज है, ईयर ऑन ईयर में डिक्रीज किया है। ईपीएस 5.43 रुपीज़ का क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंक्रीज है, ईयर ऑन ईयर में डिक्रीज किया है। तो गाइस कंपनी का रिजल्ट अगर देखा जाए तो एवरेज, क्योंकि ईयर ऑन ईयर के प्रॉफिट में डाउन देखने को मिल रहा है। ऑपरेटिंग मार्जिन 14.99% का है, प्रॉफिट मार्जिन 6.8% का है। दोनों क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंक्रीज डाउन है, ऑपरेटिंग मार्जिन डाउन लेकिन प्रॉफिट मार्जिन में इंक्रीज हुआ है। सेगमेंट वाइज बात करें तो कास्टिंग, ट्यूब, स्टील, अनएलोकेटेड इन सभी को ऐड करके हुआ है, जो कि इस बार का बहुत ज़्यादा फॉल देखने को मिल रही है। अगर हम इसके स्टैंडर्ड फाइनेंशियल रिजल्ट को कवर करेगा इस तो इनकम है 972.7 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 882 करोड़ का और दिसंबर 22 क्वार्टर में 1078 करोड़ का इनकम है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंक्रीज है, ईयर ऑन ईयर में डाउन देखने को मिला है। एक्सपेंसेस 902.7 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 806 करोड़ का और दिसंबर 22 क्वार्टर में 939.8 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में बहुत ज़्यादा उसके कारण प्रॉफिट में डाउन है, ईयर ऑन ईयर की भी एक्सपेंसेस में डाउन देखने को मिला है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट 69.9 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 75.9 करोड़ का और दिसंबर 22 क्वार्टर में 138.5 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year दोनों में डाउन देखने को मिला है। नेट प्रॉफिट 51.7 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 56.8 करोड़ का और दिसंबर 22 क्वार्टर में 103 करोड़ का नेट प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year दोनों में डाउन देखने को मिला है। ईपीएस 3.68 रुपीज़ का quarter on quarter year on year दोनों में डाउन देखने को मिल रही है। तो गाइस कंपनी का रिजल्ट अगर देखा जाए ना तो बहुत ही एवरेज रिजल्ट पेश, क्योंकि देखिए स्टैंडअलोन में कंपनी का इनकम प्रॉफिट दोनों में डिक्रीज किया है, बट कंसोलिडेटेड में कंपनी का प्रॉफिट जो है इंक्रीज हुआ है क्वार्टर ऑन क्वार्टर का सिर्फ, तो इसलिए कह सकते हैं कंपनी बहुत ही वीक रिजल्ट पेश किया। तो हम लोग वीडियो को प्रेजेंट करते हैं, अगर कोई डाउट कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।